दोस्तो इस वीडियो में जो महिला दिखाई दे रही है दरसल वह योगी आदितनात की बहन है लेकिन अब आप यह सोचेंगे कि योगी आदितनात तो सीयम है तो इनकी बहन इतना गरीब कैसे हो सकती है तो दोस्तो आज के इस वीडियो में हम इसी विसे के बारे में जानने व दोस्त बता दे कि उत्तर प्रदेश के मुखमंतरी योगी आदितनात का उत्तरा खंड में परिवार आज भी गरीबी में जीवन व्यदित कर रहा है। दोस्त बता दे कि इस बात पर योगी जी ने कहा कि सबसे बड़ा योगी वही है जो स्वयम की मेनाथ से संतुष्ट है। दोस्त उनका यह इंटर्व्यू देखी जिसमें वह अपने बहन के बारे में बताते हैं। योगी के मुख्यमंत्री बनने के बाद कई लोग कहते थे कि आपको शरम नहीं आती आप मुख्यमंत्री की बहन है और बहन होकर आप चाय की दुकान चलाती हैं। इन हालतों में रहती हैं। मैं उनको एक ही बात कहूंगी। मैं गरीब हूँ, ये मेरा नसीब है। शरम तब आनी चाहिए जब आप कोई गंदा काम कर रहे हों। किसी के हक का चीन कर खा रहे हों। मैं तो महनत करके अपनी गुजरवसर करती है। ठीक बात है। मैं इसलिए पूछनी हूँ सर क्योंकि आम तोर पर लोग समझते हैं कि चीफ मिनस्टर हों या फिर सांसद हों, विधायक हों। इर्दगेद लोग जो हैं इतने धनी हो जाते हैं। और फिर सार्वजनिक जीवन में इसलिए आते हैं कि जो धन कमा चुके हैं उसे प्रोटेक्शन के लिए। और एक ये इंटर्व्यू है आपकी बहन का। देखे, ब्यक्ति को कभी भी धन और वैभाव संतुष्टी नहीं दे सकती है। और मुझे लगता है कि सबसे बड़ा योगी वहा है जो स्वयम की मेहनत से संतुष्ट है। स्वयम की परिश्ट्रम से संतुष्ट है। दोस्तों की मेहनत से कुछ पराप्त करना। और फिर उसको छीन लेना। यह दो टकैती है। उसके लग-लग रूप देख सकते हैं अब समाज में। दोस्तों बता दे कि ऐसे ही जब योगी आदितनात जी की बहन से पूछा गया कि आप चाय बेशती हैं तो सर्म नहीं आती है क्या। आप मुकमंतरी की बहन हैं और आप चाय की दुकान चलाती हैं। तो देखिए उन्होंने क्या कहा। दोस्तों अमीद करते हैं छोड़ी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलते नेक्स्ट वीडियो में ऐसे इनफॉर्मेटिव वीडियो के साथ तब तक के लिए गुडबाए।